नमस्ते दोस्तों, मैं ASHISH MAURYA। दोस्तों ये टाटा की विंगर गाड़ी है। दोस्तों इसमें ये जो साइड शीशा है, इनका साइड शीशा टूट गया था। तो इनका जो साइड शीशा है ये काफ़ी महंगा आ रहा था, करीब 2800 के आसपास एक पीस। तो दोस्तों हमने इसमें जुगाड़ से महिंद्रा के बोलेरो गाड़ी का साइड शीशा लगाया हुआ है। तो यहाँ हमने राइट साइड में शीशा को लगा दिया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने साइड शीशा को बहुत ही अच्छे से लगाया हुआ है। तो अभी मैं इसके बाएं साइड का शीशा लगाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप वीडियो पर बने रहिए, तो मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि बहुत ही कम लागत में इसका साइड शीशा हमने कैसे लगाया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने राइट साइड का शीशा कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ ये इसको सेट कर रहे हैं, ये अच्छे से सेट हो जा रहा है। दोस्तों अब हम यहाँ इसके बाएं साइड के साइड शीशा को खोलेंगे। तो इसमें साइड शीशा टूट चुका है। तो यहाँ इसको खोलने के लिए दोस्तों यहाँ अंदर तीन बोल्ट लगे हुए हैं। दस नंबर टूल से तीनों बोल्ट को खोल लेंगे। दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये साइड शीशा का फ्रेम है। तो इसी में हमें साइड शीशा लगाना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो दो बोल्ट है इसे खोलना होगा। इसे हम एलेंकी रिंच से खोलेंगे। तो यहाँ एलेंकी की मदद से दोनों बोल्ट को हम खोल के बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों जल्दी से हम दोनों बोल्ट को खोल लेते हैं और ये ऊपर वाला हिस्सा बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इसे हम अलग कर देंगे। और ये रबड़ नए वाले साइड शीशा में रहता है, इसी से हम होल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ एक होल का साइज मिल रहा है, तो दूसरे होल में हम मार्कर से निशान लगा लेंगे। तो यहाँ हमने मार्कर से निशान लगा लिया है। दोस्तों अब हमें इसमें ड्रिल मशीन से होल करना है। तो इसके लिए पहले हमें पंच करना होगा। तो यहाँ ऐसे हम पंच करेंगे। तो यहाँ हमने पंच कर लिया है। अब इसे हम ड्रिल मशीन से होल करेंगे। तो यहाँ हमें दस नंबर के साइज का होल कर लेना है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ही आगे भी अच्छे-अच्छे वीडियो लाता रहूंगा। आप वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें।
दोस्तों, यहाँ हमारा होल हो गया है। अब इसमें हम पेज डाल के देख लेंगे। तो यहाँ पेज बिल्कुल आसानी से चला जा रहा है। दोस्तों, ये मिंडा कंपनी का शीशा है। इसकी एम आर पी एक सौ अंठानवे रुपये है। ये साइड शीशा महिंद्रा के बोलेरो गाड़ी में लगता है। इसी को हम इसमें लगाएंगे। दोस्तों, साइड शीशा के पार्ट्स नंबर को मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, ये साइड शीशा ओरिजिनल है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऊनो मिंडा लिखा हुआ है। इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। इसको यहाँ ऐसे लगाना है। तो ये आप देख सकते हैं, ऐसे ये लगेगा। तो दोस्तों, यहाँ ये जो साइड शीशा का रबड़ है, इसे हम थोड़ा काट लेंगे। तो ऐसे काटने के बाद हम इसको लगाएंगे। तो जल्दी से इसको काट लेते हैं। तो रबड़ को लगाने के बाद हम इस साइड शीशा में पेच को डालेंगे और ऐसे लगाना है। और दूसरे साइड से इसके नट को लगा देंगे। यहाँ ऐसे नट को लगाएंगे। नट को लगाने के बाद इसके पेच को हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। तो ऐसे हमें पेच को अच्छे से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों, यहाँ हमारा ये साइड शीशा कंप्लीट हो गया। तो ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल ओके हो गया है। अब इसे हम लगाएंगे। तो यहाँ हम इसको लगा लेते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि हमने बहुत ही कम लागत में दोनों साइड शीशा को लगाया है। दोस्तों, इस विंगर का दोनों साइड शीशा ओरिजिनल पाँच हज़ार छः सौ का आ रहा था। तो हमने इसमें मिंडा कंपनी का शीशा लगाया हुआ है, जो कि तीन सौ अस्सी रुपये का है और छः सौ रुपये टोटल खर्च आया है। तो यहाँ इसको सेट कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, दोनों साइड शीशा हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ बहुत अच्छे से ये सेट हो गया। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ये साइड शीशा बहुत ही अच्छे से लग गया है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।